आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग जॉन गाल्सवर्दी पर मॉक टेस्ट है वो कवर करने वाले हैं। इस वीडियो में जॉन गाल्स गाल्सवर्दी पर वही सवाल लिए गए हैं जो अब तक एग्जाम में पूछे गए हैं, चाहे टीजीटी हो, पीजीटी हो या अदर्स एग्जाम हो। तो इसमें जो आंसर हैं वो भी जो आयोग ने आंसर माने हैं उसी के अकॉर्डिंग है। तो ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि इससे आपको ये समझना और जानने को मिलेगा कि सवाल पूछे कैसे जाते हैं। और बहुत सारे यूपी में जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें सवाल रिपीटेड बहुत होते हैं, तो वो भी आपको जानने को मिलेंगे। तो जो सवाल का पैटर्न है, नेचर क्या है एग्ज़ाम का, वो सब जानने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, several of Galsworthy's early novels were written under a pseudonym. तो प्रारंभ में जो गाल्सवर्दी के प्लेस थे, सॉरी नॉवेल्स थे, वो किस स्यूडोनेम से लिखे जाते थे? तो राइट आंसर है जॉन सेंट जॉन। और ये भी आप सारे सवाल इसमें पूछे हुए हैं, ये टीजीटी 2011 में पूछा हुआ है। तो अगला प्रश्न है, the first successful novel of John Galsworthy was. तो राइट आंसर है the man of property, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which of which novel of Galsworthy is considered to be his masterpiece. तो मास्टरपीस के रूप में इस कौन से नोवेल को इनमें से जाना जाता है? तो Indian summer of of Forsyte, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। Question number four, which is Galsworthy's first play. तो यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे होगा आपका प्ले, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है सिल्वर बॉक्स। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के जो सीधे सवाल हैं वो पूछे जाते हैं, क्योंकि नोवेल्स बहुत ज़्यादा लिखे गए हैं गाल्सवर्दी के द्वारा और ये प्ले है तो ये पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, when is John Galsworthy awarded Nobel prize for literature. तो लिटरेचर के लिए नोबेल प्राइज कब मिला था? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी 1932। अगला प्रश्न है, the dark flower by John Galsworthy is a. तो जो डार्क फ्लावर है ये गाल्सवर्दी का क्या है? लव ड्रामा है, ट्रेजिक प्ले है, नोवेल लव नोवेल है या कॉमिक प्ले है? तो राइट आंसर है लव नोवेल। ये भी इम्पोर्टेंट है, इसका पूरा जो इसके जो आपके करेक्टर हैं वो आपको समझना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से आ सकता है सवाल, क्योंकि ये लव नोवेल है। ज़्यादातर जो गाल्सवर्दी के जो नोवेल हैं वो समाज में कंटेम्प्रेरी सोसाइटी में जो प्रॉब्लम्स हैं उन पे बेस्ड है, लेकिन ये लव नोवेल है तो यहाँ से डिटेल में सवाल पूछा जा सकता है। जो जो चीज़ें अपवाद होना किसी भी राइटर्स के संबंध में, तो वहाँ से सवाल आने की पूरी संभावना होती है। अगला प्रश्न है, which drama of Galsworthy deals with the conflict between capitalist and labourers. तो कैपिटलिस्ट और लेबरर्स के बीच में कौन सा वो दिखाता है कॉन्फ्लिक्ट? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है स्ट्राइफ। अगला प्रश्न है, which of the following works is not one of the Galsworthy's play. तो इनमें से कौन सा वो है जो गाल्सवर्दी का प्ले नहीं है? तो राइट आंसर है the silver spoon.
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, तो यहाँ पे आपको ये फिल करना है, is the main theme of most Galsworthy's play, तो social problem of his time. तो ये बहुत ईजी सा है, आप एक कंसेप्ट एक बार गाल्सवर्दी का पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है John Galsworthy style is remarkable for, तो इसकी स्टाइल थी ये सभी वो यूज़ करते थे अपने जो वर्क है उसमें, the strength and elasticity, the power sweep, यहाँ पे होगा आपका sweep, powerful sweep, brilliant illustration और डीप साइकोलॉजिकल एनालिसिस, तो ये सारी चीज़ें उनके वर्क में थी। अगला प्रश्न है which of the following does not belong to the Galsworthy's three trilogies, तो इनमें से कौन सी संबंध सम्मिलित नहीं है जो थ्री ट्रायलॉजीज हैं उनमें, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है द मेन ऑफ प्रॉपर्टी। अगला प्रश्न है John Galsworthy was born in the year of, तो कब हुआ जन्म, तो six eighteen sixty seven, option B इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है तो यहाँ पे थर्टी नंबर का जो राइट आंसर है आपका वो हो जाएगा ऑप्शन बी लॉयर। अगला प्रश्न देखते हैं, तो इसमें कुछ नहीं है, नाइटहुड की जो उपाधि ऑफर की गई थी गाल्सवर्दी के लिए उसने उनको ठुकरा दिया था, तो कब ठुकराया था, तो राइट आंसर है 1917, 1917। अगला प्रश्न देखते हैं 15, complete the sentence, the Galsworthy's play Strife deals with the subject of, तो जो स्ट्राइफ है गाल्सवर्दी का जो प्ले है स्ट्राइफ, वो किस सब्जेक्ट पर था, मतलब किस सब्जेक्ट के साथ वो डील करता है, तो लेबर, लेबर डिस्प्यूट इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कंप्लीट द सेंटेंस, तो सेम है the Iceland Fairies has been written by, तो राइट आंसर हो जाएगा गाल्सवर्दी। अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें भी फिल इन द ब्लैंक्स है, तो ये सेंटेंस आपको कंप्लीट करना है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है इन इनइक्वालिटी ऑफ जस्टिस। अगला प्रश्न है fill in the gap, the title of the play Justice is, तो ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा option E none of the above. ये देखिए अब का मत इसमें हो सकता है, लेकिन ये टीजीटी 2013 में पूछा हुआ सवाल है और आयोग ने इसका आंसर ऑप्शन डी ही माना है। अगला प्रश्न है in which year was Justice published, तो किस साल में जस्टिस जो ये था वो पब्लिश्ड हुआ था, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है 1910। अगला प्रश्न है कंप्लीट द सेंटेंस, तो जस्टिस शोज प्रॉब्लम ऑफ, तो जस्टिस में जो प्रॉब्लम दिखाई गई है तो वो कहाँ की सोसाइटी की है, तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा इंग्लिश लीगल सिस्टम, तो इंग्लिश लीगल सिस्टम को इसमें दिखाया गया है। अगला प्रश्न है who has written Jocelyn among the following writers, तो गाल्सवर्दी बहुत ईजी है। अगला प्रश्न है ट्वेंटी टू तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका गवर्नमेंट काउंसिल ऑप्शन ए। ये भी पूछा हुआ है टीजीटी 2013 में, सारे पूछे हुए सवाल हैं आपके। इसमें हमारा कोई एफर्ट नहीं है, बस हम आपके लिए कलेक्शन दे रहे हैं। जो अन्य स्टेट की एग्ज़ाम में पूछे गए हैं सवाल हैं वो भी इसमें सम्मिलित हैं। तो ट्वेंटी थ्री का आपका राइट आंसर हो जाएगा option B the silver box. Twenty four तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर का ऑप्शन ए अपर क्लास। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा option C forestry saga. Question number twenty six the influence of class is depicted in option D इसका राइट आंसर है लॉयल्टीज। अगला प्रश्न है twenty seven the finest of Galsworthy's later drama is तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी लॉयल्टीज। लॉयल्टीज यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका पीडीएफ आप लोगों को एकदम फ्री में मिल जाता है, तो आप वो पीडीएफ अपना प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं उसका। तो आप ग्रुप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वो ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। और सब लोगों से निवेदन है कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अभी भी सिक्सटी फाइव परसेंट लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, जो लोग वीडियो देखते हैं उनमें से ही। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारे चैनल पर जैसे ही हम हम थोड़े ज़्यादा सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो हमके लिए डिटेल क्लास भी शुरू कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट का आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी। ट्वेंटी नाइन, तो ट्वेंटी नाइन आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का option C class traditions upon society. अगला प्रश्न देखते हैं, आज का आखिरी सवाल, स्ट्राइफ ड्रामेटाइज, तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी स्ट्राइफ। यहाँ पे वैसे स्ट्राइक होना चाहिए, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे हो जाएगा स्ट्राइक और स्ट्राइक, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। आज के जो टेस्ट पेपर है हमने उसमें थर्टी क्वेश्चन इसलिए लिए हैं कि जो वीडियो है थोड़ा लंबा हो जाता है तो हमें दो पार्ट में करना पड़ता है, तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए थर्टी क्वेश्चन रखे हैं। और अभी चैनल पे बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो अपलोड नहीं हो पाती हैं, इसीलिए हमने ये थर्टी करने पड़े हैं। आप लोग डिमांड करते हैं कि हम सारे क्वेश्चन पढ़ें और आपको बताएं, तो इसलिए वीडियो लंबा हो जाता है। और जैसे ही जनवरी आपका ख़त्म हो जाएगा उसके बाद हम आपके लिए कोशिश करेंगे हफ्ते में चार या पांच टेस्ट पेपर आपको दिए जाएं। तो आप ऐसे ही चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। Thank you.